हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और ये है weekly current affairs आप सबके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से तैयार किया गया है और ये nd week February 2024 का है। मतलब कि पिछले एक सप्ताह में जितने भी करंट अफेयर्स हुए हैं देश दुनिया में, उन सबको संक्षेप में यहाँ पर आपको बताएंगे। और शुरू करते हैं फटाफट और सबसे पहले वो लिस्ट दिखाते हैं टॉप 10 की, जिन्होंने पिछले सप्ताह के जो करंट अफेयर्स था उसका mock test दिया था Sarkari Job News के ऐप पर, उस पर टॉप 10 आए। हजारों स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट किया उस टेस्ट में, वीकली टेस्ट में, और आज का भी यानी इस वीडियो का भी टेस्ट आ चुका है, वहाँ पे आप जाकर दे सकते हैं। तो सबसे पहले ये टॉप 10 की लिस्ट रहे और ये, अ, फर्स्ट वीक का जो करंट अफेयर्स का mock test था उसमें ये टॉप 10 है। कौन-कौन है? पहले स्थान पर है राजवीर, सेकंड पर सुधीर कुमार हैं, तीसरा स्थान पर है लिल-, लिलटोन कुमार, लिलटोन कुमार, और चौथे पे नीरज है, पांचवें पे कुंदन है, छठे पे आदर्श है, सातवें पे उन्होंने अपना नाम ऐप पे ग्रोथ एक्सपेरिमेंट रखा हुआ है, आठवें पर रवि, नाइन्थ पे राहुल और टेंथ पर हैं नित्यानंद कुशवाहा। ठीक है, तो ये टॉप 10 हैं, आप सबको बधाई हो। और इनमें से कुछ स्टूडेंट, अ, वो पिछली बार भी टॉप 10 में थे, जैसे आदर्श हैं और भी कुछ हैं। ओके, तो इस बार का भी mock test अवेलेबल हो चुका है Sarkari Job News के ऐप पर। जिन लोगों ने मेंबरशिप लिया हुआ है वो जाकर वहाँ mock test दे। अगले सप्ताह भी मैं टॉप 10 की लिस्ट बताऊंगा और उन सबके नाम बताऊंगा। ठीक है, सबको बधाई हो टॉप 10, और जिन लोगों ने पार्टिसिपेट किया है उनको भी बधाई हो। यहाँ मैं क्लियर कर दूं कि टोटल 50 क्वेश्चंस होते हैं weekly current affairs में और 50 के 50 इन सभी ने आंसर दिए, लेकिन सबसे कम समय लगाया 2 मिनट एंड 46 सेकेंड राजवीर ने, इसलिए ये नंबर 1 आए हैं। चलिए अब राजनीतिक केंद्र राज्यों के फैसले इन सबसे रिलेटेड करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस लेते हैं। क्वेश्चन होगा किस राज्य सरकार ने विधानसभा में समान नागरिक संहिता यानी यूसीसी का विधेयक पारित कर दिया है? आंसर होगा इसका उत्तराखंड। उत्तराखंड विधानसभा में फरवरी में ही मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी उन्होंने ये पेश किया और उसके बाद ये अगले ही दिन वो लागू हो गया। और अगर ये मतलब अगले ही दिन पारित हो गया और जैसे ही ये लागू हो जाता है, मतलब राज्यपाल सिग्नेचर करते हैं, उसका जो इसकी कानूनी प्रक्रिया है वो सब पूरी हो जाती है। और अगर ये लागू हो जाता है तो आज़ाद भारत का पहला ऐसा राज्य होगा उत्तराखंड जहाँ पर यूसीसी यानी समान नागरिक संहिता यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड वो लागू करने वाला ऐसा पहला राज्य होगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं, उत्तराखंड सरकार के समान नागरिक संहिता विधेयक के प्रावधान इनमें से किस पर लागू नहीं होंगे? नहीं होने की बात हो रही है जनजाति, ओके, यानी आदिवासी वगैरह। तो ये कौन-कौन सी जनजाति है? तो थारू, बोक्सा, राजी, भोटिया, जौनसारी समुदाय, ये सब शामिल हैं। ठीक है, इस, अ, कानून में जो कानून बन जाएगा तो उसमें लिव इन रिलेशन के भी डिफाइन किया गया है और भी तमाम चीज़ें वो डिफाइन की गई हैं। आगे बढ़ते हैं फटाफट करंट अफेयर्स में। क्वेश्चन होगा, केंद्र सरकार ने भारत और किस पड़ोसी देश की 1643 किलोमीटर लंबी सीमा पर बाड़ यानी फेंसिंग लगाने का फैसला किया है? आंसर होगा म्यांमार। ठीक है, म्यांमार के बॉर्डर पर ये फेंसिंग लगाई जाएगी। और इस ये किन किन भारतीय राज्यों से सीमा गुजरती है म्यांमार की? तो मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, इन सबसे। तो इससे क्या होगा, जो आ, लोग आते जाते हैं उनका मूवमेंट पर थोड़ा सा लगाम लगेगा। गृह मंत्री अमित शाह ने यह ऐलान किया है। उनका कहना है कि आ, कुछ जगहों पर बाड़ लगाने का काम पायलट प्रोजेक्ट के तहत चल रहा है। फेंसिंग क्यों की जा रही है? तो देखिए, केंद्र सरकार का कहना है कि अवैध घुसपैठी और विद्रोही जो वहाँ के हैं म्यांमार के, वो भारत में जो आ रहे हैं तो उन पर कुछ लगाम लगाई जाए, इसके लिए ये काम किया जा रहा है। ओके, म्यांमार की का पुराना नाम क्या है? बर्मा, राजधानी है नेपिडो। अगला क्वेश्चन, केंद्र सरकार किस पड़ोसी देश के साथ मुक्त आवाजाही व्यवस्था को खत्म कर दिया है? यहाँ पर केंद्र सरकार ने, ठीक है, तो इसका आंसर होगा म्यांमार। केंद्र सरकार ने मुक्त आवाजाही व्यवस्था यानी एफ एम आर कहेंगे उसको, ठीक है, फ्री मूवमेंट रिजीम इंग्लिश में कहते हैं। तो देखिए ये आ, कुछ वक्त पहले ही केंद्र सरकार की ओर से एक एग्रीमेंट के तहत लागू किया गया था भारत और म्यांमार के बीच में। उसमें यह था कि दोनों देशों के अंदर के 16 किलोमीटर तक की यात्रा कोई भी कर सकता है, उसके आसपास जो रह, सीमा के आसपास रहने वाले लोग। 2018 में केंद्र सरकार ने इसको लागू किया था एक्ट ईस्ट पॉलिसी के तहत, जब भारत और म्यांमार के बीच में राजनयिक संबंध जो है ना वो बहुत बेहतर हो रहे थे, प्रगाढ़ हो रहे थे तब। तो अब सरकार ने कह दिया है कि हम इस पर रोक लगा रहे हैं। अगला क्वेश्चन, तेलंगाना राज्य सरकार ने राज्य का संक्षिप्त नाम यानी एब्रिविएशन टीएस की जगह क्या रखने का फैसला किया है? क्या होगा नाम? आंसर होगा टीजी। ठीक है, तेलंगाना को अब शॉर्ट में टीजी कहा जाएगा। इससे पहले टीएस कहा जाता था। तो वहाँ के मुख्यमंत्री हैं रेवंत रेड्डी, तो उन्होंने ये फैसला किया है 5 फरवरी को संक्षिप्त नाम को बदल देने का। ठीक है, तेलंगाना का गठन हुआ था 2014 में और उस वक्त तेलंगाना राष्ट्र समिति की सरकार थी और उसने टीजी की जगह टीएस रखा हुआ था नाम, अब टीजी हो गया है। ठीक है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, तेलंगाना सरकार ने राज्य गान बदलने का फैसला किया तो नया गान क्या होगा? स्टेट सॉन्ग, आंसर होगा जय जय हो तेलंगाना। क्या है? जय जय हो तेलंगाना। कैबिनेट ने यानी तेलंगाना के कैबिनेट ने ये फैसला किया। तेलंगाना के राजधानी क्या है? हैदराबाद, और मुख्यमंत्री है रेवंत रेड्डी। वहाँ के गवर्नर कौन है? तमिलसाई सौंदरराजन। अगला क्वेश्चन, तमिल फिल्मों के सुपरस्टार थलपति विजय ने नई राजनीतिक पार्टी का ऐलान किया है, तो इसका नाम क्या है? आंसर का इसका तमिझगा वेत्री कशगम। तमिझगा वेत्री कशगम, तो ये पॉलिटिकल पार्टी है और इन्होंने कहा है कि लोकसभा चुनाव जो 2024 का है और उसमें ये आ, आ, मतलब शामिल नहीं होंगे, उस उसमें चुनाव इनके पार्टी नहीं लड़ेगी। लेकिन इसके बाद जो विधानसभा चुनाव है 2026 का वहाँ पर होने वाला है, ठीक है, तमिलनाडु में, तो उसमें चुनाव लड़ेंगे। अब टॉपिक चेंज करते हैं और अपॉइंटमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन लेते हैं महत्वपूर्ण। और पसंद आ रहा हो तो लाइक बटन दबाइए और शेयर कर दीजिए तमाम दोस्तों को, मित्रों को। ओके, तो अगला क्वेश्चन होगा, उत्तराखंड की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश कौन बन गई है? Chief justice first women. Answer होगा रितु बाहरी। क्या नाम है? रितु बाहरी। तो इनको शपथ दिलाई गया है चार फरवरी को। उत्तराखंड के जो राज्यपाल हैं lieutenant general Gurmeet Singh retired, तो उन्होंने राजभवन में ये शपथ दिलाई है। तो नाम ध्यान रखना है, कभी भी अगर कोई पहला नाम होता है कि पहले ये पहले वो, तो वो इंपॉर्टेंट होता है। अब अवार्ड से रिलेटेड क्वेश्चन लेंगे। क्वेश्चन होगा, केंद्र सरकार ने वर्ष 2024 में कर्पूरी ठाकुर, एल के आडवाणी के साथ साथ किन तीन और शख्सियतों को भारत रत्न देने का ऐलान किया है? आंसर होगा पीवी नरसिंह राव, चौधरी चरण सिंह और एम एस स्वामीनाथन। ठीक है, तो ये तीन और हो गए। टोटल कितनी संख्या हो गई? टोटल पांच संख्या हो गई है, जिनमें से एक को जीवित व्यक्ति को दिया जा रहा है, बाकी जो चार हैं वो उनको मरणोपरांत ये अवार्ड दिया जा रहा है। तो सबसे पहले ऐलान हुआ था कर्पूरी ठाकुर का, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने ये ऐलान किया था। उसके बाद चारों का नाम का ऐलान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। तो सबसे पहले कर्पूरी ठाकुर जो कि बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री, ठीक है, और उसके बाद फिर आडवाणी जो अभी जीवित हैं, एल के आडवाणी यानी लाल कृष्ण आडवाणी, तो इनको अवार्ड दिए जाने की घोषणा हुई। ये बीजेपी के लीडर हैं, सीनियर लीडर रहे हैं और भारत के उप प्रधानमंत्री भी रहे हैं अटल बिहारी वाजपेयी के शासनकाल में, ठीक है। और ये पीवी नरसिंह राव ये इस देश के नौवें प्रधानमंत्री थे और आर्थिक बदलाव में इनकी बड़ी भूमिका मानी जाती है। और ये चौधरी चरण सिंह ये देश के पांचवें प्रधानमंत्री थे वो, और एग्रीकल्चर को लेकर और किसानों को लेकर इनका जो योगदान है वो बड़ा ही महत्वपूर्ण माना जाता है। अगला नाम है एम एस स्वामीनाथन। इनको भारत के हरित क्रांति का जनक माना जाता है। भारत पहले आयात करता था अनाज और अब निर्यात करता है। बड़ी वजह हरित क्रांति है और उसके जनक ये थे, ठीक है। और अब मैं एक बार तमाम की लिस्ट दिखा देना चाहता हूँ। अब टोटल संख्या कितनी हो गई है? 53 हो गई है भारत रत्न प्राप्त विजेताओं की। तो ये 28 की लिस्ट यहाँ देख रहे हैं आप और बाकी लिस्ट ये देख रहे हैं आप। तो 53 हो गया है और उनमें से ये जो पांच है वो 2024 में ये ऐलान किया गया है। हालांकि जो भारत रत्न का जो नियम है ना, उसमें है कि एक साल में तीन ही लोगों को दिया जा सकता है, लेकिन चूँकि सरकार है तो सरकार तो अपना नियम खुद ही चेंज कर सकती है। तो ये महत्वपूर्ण गणमान्य लोग हैं, प्रतिष्ठित लोग हैं, जिनको ये अवार्ड दी जाने की घोषणा की गई है अभी 2024 में। और बाकी पूरी लिस्ट रही, PDF जो वीकली है वहाँ भी दिया हुआ है और ये PDF वो लोग डाउनलोड कर पाएंगे जिन लोगों ने मेंबरशिप लिया हुआ है। मेंबरशिप प्लान बहुत ही शानदार है आप सबके काम के लिए। उसके ज़रिए करंट अफेयर्स की तैयारी हो जाती है तमाम एग्जामिनेशन में, और ये चाहे आईएएस एग्जामिनेशन हो, चाहे पीसीएस एग्जामिनेशन हो, रेलवे का हो, एसएससी के तमाम राज्यों के तमाम एग्जामिनेशन, टीचर के तमाम एग्जामिनेशन, तो उन सब में जो करंट अफेयर्स की तैयारी है वो यहाँ पर शानदार हो जाती है। और इसके लिए दो तरह के प्लान हैं। एक बेसिक मेंबरशिप प्लान है, उसमें एसएससी लेवल, पुलिस, टीचर, इन सब के लेवल के, रेलवे के जो एएलपी वगैरह है, तो उन सब के करंट अफेयर्स की तैयारी शानदार हो जाती है और टेस्ट सीरीज भी मिल जाता है। दूसरा है आईएएस पीसीएस, इसमें UPSC सिविल सर्विसेज एग्जाम, इसके अलावा राज्यों के जो पीसीएस एग्जामिनेशन है उन सब के लेवल के पे के करंट अफेयर्स होते हैं, आपके काम के होते हैं, और साथ में संबंधित एग्जामिनेशन के आपके टेस्ट सीरीज भी मिलते हैं, जो महत्वपूर्ण है। ठीक है, और इस मेंबरशिप प्लान में मुख्य तौर पे करंट अफेयर्स का PDF मिलता है आपको पिछले दो सालों के और अगले एक साल तक, यानी तीन सौ पैंसठ दिनों तक। और वो पीडीएफ वीकली, डेली तो होता ही है, daily, weekly, monthly, quarterly, yearly होता है। वो भी कई तरह के होते हैं, वन लाइनर एमसीक्यू एमसीक्यू नोट्स होते हैं और वीडियो भी मिलता है इसी तरीके से। और इसके अलावा टेस्ट सीरीज़ होता है करंट अफेयर्स का, daily mock test, weekly mock test, monthly mock test, okay. और पिछले साल के भी, पिछले एक साल के भी मंथली mock test भी मिल जाएंगे आपको करंट अफेयर्स के साथ में संबंधित एग्जामिनेशन के टेस्ट सीरीज भी होते हैं। बहुत मामूली सी प्राइस है और छूट भी चल रही है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लेना। ये मेंबरशिप आपको Sarkari Job News को ऐप है, वो उस ऐप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहाँ दिया हुआ है, ओके, ले सकते हैं। तो क्वेश्चन होगा अगला, ब्रिटेन में युवा वैज्ञानिकों को मिलने वाले ब्लावाटनिक पुरस्कार के तीन भारतीय मूल के विजेता कौन है? आंसर होगा इसका प्रोफेसर राहुल आर नायर, मेहुल मलिक और तन्मय भारत। तो ये तीन हैं और इन लोगों को आ, ये अवार्ड दिए जाने की घोषणा की गई है। ये पुरस्कार जो है ना वो chemical science, physical science, engineering, जीवन विज्ञान, इन सब क्षेत्रों के लिए दिया जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं ग्रैमी अवार्ड से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेते हैं। शंकर महादेवन और जाकिर हुसैन के किस भारतीय बैंड को किस एल्बम के लिए, यानी यहाँ दो तरह के क्वेश्चन हो गए, ठीक है, कौन से भारतीय बैंड और कौन से एल्बम, उसके किस एल्बम के लिए ग्रैमी अवार्ड 2024 यानी उसका सर्वश्रेष्ठ ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का खिताब मिला है, अवार्ड मिला है। आंसर होगा इसका बैंड <coughs> शक्ति और एल्बम है दिस मोमेंट। ठीक है, बैंड है शक्ति और एल्बम है दिस मोमेंट, ठीक है, यहाँ भी आप देख रहे हैं। तो ये ग्रैमी अवार्ड का सिक्सटी सिक्स संस्करण था और ये आयोजन हुआ था अमेरिका के लॉस एंजलिस में और ये म्यूजिक की दुनिया का सबसे बड़ा ये अवार्ड माना जाता है, ठीक है। और भारतीय गायक हैं शंकर महादेवन और तबला वादक हैं जाकिर हुसैन, तो उनका ये एल्बम है। और ये जो बैंड है ना उसमें और भी कई सारे कलाकार इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। अगला क्वेश्चन, ग्रैमी अवार्ड 2024 समारोह में किन भारतीयों को एल्बम एज वी स्पीक के लिए सर्वश्रेष्ठ समसामयिक वाद्य एल्बम श्रेणी में पुरस्कार मिला है? आंसर होगा राकेश चौरसिया और जाकिर हुसैन, ठीक है। राकेश चौरसिया ये देख रहे हैं आप, बांसुरी वादक हैं और जाकिर हुसैन बहुत ही मशहूर तबला वादक हैं, ठीक है। तो इनको सर्वश्रेष्ठ समसामयिक वाद्य एल्बम के लिए ये अवार्ड मिला है। देखिए अवार्ड मुख्य तौर पे चार लोगों को मिला, जिनमें से ये दो भारतीय हैं। अगला क्वेश्चन, ग्रैमी अवार्ड 2024 समारोह में बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक परफॉर्मेंस का खिताब जाकिर हुसैन, बेला फेक और एडगर मेयर को किस एल्बम के लिए मिला है? आंसर होगा पश्तो। क्या है? पश्तो के लिए मिला है। और इस एल्बम ने खास बात है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का जो एक एल्बम था एबंडेंस इन मिलेट्स, मतलब उन्होंने खुद गाया नहीं था, उनकी कविताओं से संबंधित था एबंडेंस इन मिलेट्स, तो वो हार गया और ये पोश्तो जो है वो जीत गया है, ठीक है। तो यहाँ एक इम्पॉर्टेंट और बात है कि आपने देखा पिछले तीन क्वेश्चन में कि जाकिर हुसैन जो है लगातार आ रहे हैं, तो जाकिर हुसैन ने तीन ग्रैमी अवार्ड अपने नाम किए हैं संयुक्त रूप से अलग अलग लोगों के साथ, ठीक है। अब ग्रैमी अवार्ड की पूरी लिस्ट जो है ना वो यहाँ पर आई, ठीक है। तो ये तो मैंने आपको जो भारतीयों से संबंधित हैं वो तो मैंने बता दिया। कुछ और इम्पोर्टेंट बोल दूं मैं, जैसे रिकॉर्ड ऑफ द ईयर ये फ्लावर्स को मिला है, Miley Cyrus. Album of the year ये मिडनाइट्स को मिला है, ये एल्बम है। और टेलर स्विफ्ट बहुत मशहूर ये सिंगर हैं, इनको मिला है। Song of the year what was I made for, ये फिल्म बारबी का एक सॉन्ग है, उससे मिला है, ठीक है। बेस्ट म्यूजिक वीडियो ये द बीटल्स, ये जोनाथन क्लाइड एम कपूर, ये इसका है। रैप एल्बम बेस्ट जो है वो किलर माइक को मिला है। बेस्ट एल्बम का खिताब मिला है S Z A S O S, ठीक है। अब बाकी तो बहुत सारे हैं, करीब 85 से ज़्यादा अवार्ड हैं, लेकिन जो महत्वपूर्ण है मैंने यहाँ पर बताया और आपको भारत से संबंधित चीज़ों को ज़्यादा ध्यान में रखना है। हाँ, ये दो चार चीज़ें हैं वो भी आप पढ़ लीजिएगा। अब इकोनॉमिक एक्टिविटी यानी आर्थिक से रिलेटेड क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन होगा, आरबीआई ने द्विमासिक मौद्रिक नीति समीक्षा जो फरवरी 2024 में हुई तो उसमें रेपो रेट में बदलाव नहीं किया, तो ये रेपो रेट कितना है?
आंसर होगा 6.5 परसेंट, ठीक है, 6.5 परसेंट। तो 8 फरवरी को रेपो रेट में इजाफा नहीं करने का आरबीआई ने फैसला किया है, ठीक है। तो पिछले कई करीब छः मासिक द्विमासिक जो समीक्षा है उसमें ये किया गया है। रेपो रेट क्या है? रेपो रेट जो है ना वो बैंक को आरबीआई से कर्जा मिलता है आप उसके कामकाज के लिए, तो उस कर्जे पर जो आरबीआई ब्याज लेता है वो होता है रेपो रेट। तो रेपो रेट एक टूल है महंगाई को कम या ज़्यादा करने का, आरबीआई के पास टूल होता है। रेपो रेट के जरिए ही महंगाई कम या ज़्यादा किया जाता है मार्केट में, ठीक है। रुपए का फ्लो उसके ज़रिए कंट्रोल होता है। और अब उत्तर प्रदेश के बजट के बारे में जानते हैं, अब तक का सबसे बड़ा बजट है, ओके। तो क्वेश्चन होगा, बजट 2024-25 में उत्तर प्रदेश सरकार ने कितने रुपए के खर्च का लक्ष्य रखा है? आंसर होगा 7.36 लाख करोड़ रुपए, यानी सात लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपए, ठीक है। एक ये डेटा देख रहे हैं। और पिछले साल से अगर हम पिछले साल की तुलना करेंगे तो उससे एक लाख चार हजार करोड़ रुपए जो ना वो ज़्यादा का बजट है इस बार का, ठीक है। और इसमें इनकम की बात करेंगे अगर, ये तो है खर्चा 7.36 लाख करोड़ रुपए, इनकम आ रहा है 2.21 लाख करोड़ रुपए, ठीक है। मतलब इनकम हम कम कर रहे हैं और खर्चा जो ज़्यादा कर रहे हैं, और बाकी की भरपाई बहुत सारा हम लोन के ज़रिए कर रहे हैं या सरकार कर रही है, ठीक है। तो रेवेन्यू रिसिप्ट ये है 6.07 लाख करोड़ रुपए, ये टैक्स वैक्स वगैरह वगैरह। और कैपिटल रिसिप्ट है 1.14 लाख करोड़ रुपए, ये मुख्य तौर पर कहीं से कर्जा वगैरह या ब्याज की वसूली है, ये सब है। बजट किसने पेश किया था? तो उत्तर प्रदेश के वित्त मंत्री हैं, वो क्या नाम है उनका? सुरेश खन्ना, उन्होंने बजट पेश किया था। मुख्यमंत्री हैं यहाँ के योगी आदित्यनाथ। अगला क्वेश्चन लेते हैं इससे रिलेटेड, फटाफट चलते हैं आगे। उत्तर प्रदेश सरकार ने बजट 2024-25 में राज्य के राजकोषीय घाटा यानी फिस्कल डिफिसिट का लक्ष्य जीएसडीपी का कितना प्रतिशत रखा है? आंसर होगा 3.46%, ठीक है। रुपए में ये घाटा 86,530 करोड़ रुपए होगा। फिस्कल डिफिसिट का मतलब हो गया कि जो बिना कर्ज चुकाए हुए जितना हम खर्चा कर रहे हैं माइनस बिना कर्ज लिए हुए जितना हम इनकम कर रहे हैं, ठीक है, तो वो हो गया फिस्कल डेफिसिट, उसको माइनस कर लिया जाता है। तो ये इतने नुकसान में है और ये सब भरपाई कैसे होती है? वो कर्जा वर्जा लेकर ही होती है, हालांकि कर्ज इससे काफ़ी ज़्यादा लिया जा रहा है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। उत्तर प्रदेश बजट 2024-25 के अनुसार राज्य सकल घरेलू उत्पाद कितना रहने की उम्मीद है, अनुमान है, यानी जीएसडीपी। देखिए जैसे देश का जीडीपी होता है ना, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, वैसे ही राज्य का होता है एसडीजीपी यानी स्टेट ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ठीक है। तो ये जो अनुमान है वो है 24.99 लाख करोड़ रुपए का, ठीक है, पिछले से थोड़ा ज़्यादा ये देखने को मिल रहा है।
अब प्रमुख जो डिपार्टमेंट है उन सब की ये पूरी लिस्ट है। वैसे मैंने पीडीएफ में दे दिया, एक नज़र आप देख सकते हैं, ठीक है। महत्वपूर्ण मैंने इससे पहले क्वेश्चन में बता दिए, ओके। और अलग-अलग जो कुछ बड़ी आर्थिक योजनाएं, जैसे जेवर में एशिया का सबसे बड़ा हवाई अड्डा, उसके लिए 1150 करोड़ रुपए। हालांकि वहाँ इससे पहले भी सरकार ने दिया हुआ है, वहाँ काम लगभग लगभग होने वाला है, फिर भी खर्चा है। एक्सप्रेसवे को औद्योगिक नोड से कनेक्टिविटी की जा रही है, जैसे लखनऊ, आगरा और पूर्वांचल एक्सप्रेसवे, इन सबको कनेक्ट किया जा रहा है, तो इस पर 500 करोड़ रुपए। और भी ये सब अलग हैं। चौदह मेडिकल कॉलेज नए खोले जाएंगे। गंगा एक्सप्रेसवे परियोजना है दो हज़ार सत्तावन करोड़ रुपए, ठीक है। और ये पूरी लिस्ट है जो कि अलग-अलग योजनाओं के लिए जो सरकार खर्चा करने जा रही है उसकी पूरी ये लिस्ट रही, ठीक है। तो ये सब इम्पॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के लिए, खासतौर पर जो उत्तर प्रदेश का जो एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं, जो पीसीएस का हो गया या फिर स्टेट के ही और भी तमाम एग्जामिनेशन है, उन सब में भी ये सारे योजनाएं जो महत्वपूर्ण हैं ये आपको ध्यान में रहने चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। उत्तर प्रदेश के वित्त मंत्री ने बजट भाषण के दौरान दिल्ली की तर्ज पर किस जिले में एरो सिटी विकसित करने का ऐलान किया है? आंसर होगा लखनऊ में, ठीक है। लखनऊ में एरो सिटी स्थापित किया जाएगा, ओके। और कुछ बातें और बताई गई हैं कि अलग-अलग जो प्राथमिकता वाले क्षेत्र हैं उसमें उत्तर प्रदेश नंबर वन है, जैसे प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, प्रधानमंत्री जनधन योजना, पीएम स्वनिधि योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और प्रधानमंत्री अटल पेंशन योजना, उसमें नंबर वन है पूरे देश में उत्तर प्रदेश। दूसरा स्थान पर है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, ओके। और डीबीटी परफॉर्मेंस में, डीबीटी यानी डायरेक्ट टू ट्रांसफर। चलिए क्वेश्चन लेते हैं। थर्टी सेवेंथ अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड मेला फरवरी 2024 में किस राज्य में आयोजित किया गया है? आंसर होगा हरियाणा में। उद्घाटन किसने किया? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किया है और ये 2 से 18 फरवरी तक आयोजित किया गया है ये सूरजकुंड मेला अंतर्राष्ट्रीय, बहुत पॉपुलर। अब स्पोर्ट्स रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेते हैं। किस देश में दक्षिण एशिया की पहली प्रोफेशनल वुमेन हैंडबॉल लीग उसका अनावरण किया गया? आंसर होगा भारत। इसमें छः टीमें हिस्सा लेंगी और 6 फरवरी को इसका अनावरण किया गया है। दिल्ली में ये आयोजन हो रहा है। आ, ओके आ, मतलब ये लीग को लॉन्च करने की योजना जो है ना वो जनवरी 2025 तक की है, लेकिन इसको आ, मतलब इस पूरे प्रोफेशनल लीग के बारे में अनाउंसमेंट अनावरण ये कर दिया गया है।
अब इंडेक्स और सूचकांक से related question, corruption perception index यानी सीपीआई 2023, उसकी रिपोर्ट के अनुसार किस देश में सबसे ज़्यादा भ्रष्टाचार है? ये 2023 है, यानी डेटा 2023 का है और जारी हुआ है फरवरी में 2024 में। आंसर होगा सोमालिया। सोमालिया 180 देशों में सबसे करप्ट देश माना गया है और ये पूरी लिस्ट रही। इसमें वैसे देश तो बहुत सारे हैं, लेकिन 180 देशों की रैंकिंग तैयार की गई है। अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2023 के अनुसार सबसे कम भ्रष्ट देश कौन सा है? आंसर होगा इसका डेनमार्क। ठीक है, डेनमार्क, और उसमें नंबर वन स्थान है डेनमार्क का। इसमें स्कोर सबसे ज़्यादा मिला है उसे। ज़्यादा स्कोर का मतलब है कि वहाँ की स्थिति बेहतर है, कम स्कोर का मतलब है कि वहाँ की स्थिति खराब है। और इसी तरीके से रैंकिंग दी गई है। नंबर वन मतलब कि बहुत बेहतर है और नंबर 180 मतलब बहुत ही ख़राब वहाँ की स्थिति है। कि भारत की क्या स्थिति है इस करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में? आंसर होगा 93। भारत की स्थिति खराब हुई है पिछले आ, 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 की तुलना में। पिछली बार जो भारत की रैंकिंग थी आ, वो आ, 85 थी और अभी हमारी रैंकिंग 93 है। अब साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन होगा, किस रूसी अंतरिक्ष यात्री यानी कॉस्मोनॉट उसने अंतरिक्ष में सबसे अधिक वक्त बिताने का रिकॉर्ड बनाया है? आंसर होगा ओलेग कार्नोनेंको। क्या नाम है? ओलेग कार्नोनेंको। तो ये रूसी अंतरिक्ष यात्री है और इसको कॉस्मोनॉट कहा जाता है। ठीक है, रूस के जो अंतरिक्ष यात्री हैं उनको कॉस्मोनॉट कहते हैं। अमेरिका अपने अंतरिक्ष यात्रियों को एस्ट्रोनॉट कहता है, यूरोपीय देश भी एस्ट्रोनॉट ही कह देते हैं। भारत ने अपना एक अलग नाम रखा हुआ है, वो रखा हुआ व्योमनॉट। ओके, तो इन्होंने जो रिकॉर्ड बनाया है तो वो eight hundred seventy nine दिन बिताने का रिकॉर्ड बनाया, मतलब 878 दिन बिताने का रिकॉर्ड पहले से था, रूस के ही एक कॉस्मोनॉट के नाम पर था। अब इन्होंने बढ़ा लिया है और ये बेहतर कर लिया और 2024 में फिर से जाने वाले हैं, फिर तो इनका अलग ही रिकॉर्ड हो जाएगा, 1000 दिन से ज़्यादा हो जाएगा। और अब निधन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन होगा, साहित्य अकादमी विजेता मीर मोहम्मद फारूक नाज़की का निधन हो गया 6 फरवरी 2024 को, तो इनमें से क्या थे? आंसर का ए और बी दोनों, यानी पत्रकार और कवि दोनों थे। ठीक है, ये मूलतः जम्मू कश्मीर के रहने वाले थे। ओके, अगला क्वेश्चन लेते हैं। किस अफ्रीकी देश के राष्ट्रपति हेज गिंगोब, उनका निधन हो गया 4 फरवरी 2024 को? आंसर होगा नामीबिया।
बहुत लंबे समय तक ये वहाँ के प्रधानमंत्री भी रहे, फिर राष्ट्रपति रहे। निधन फरवरी में हो गया है। ओके, नामीबिया के सबसे लंबे समय तक प्राइम मिनिस्टर रहने वाले व्यक्ति थे। भारत से बेहतर रिश्ता था इनका और वहाँ पर रंग भेद विरोधी वो कार्यकर्ता थे और फिर वो लीडर बने थे। आगे बढ़ते हैं, आप योजना से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन होगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में ओएनजीसी के समुद्री सर्वाइवल ट्रेनिंग सेंटर का उद्घाटन किया? आंसर होगा गोवा। सर्वाइवल ट्रेनिंग सेंटर का मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि जो समुद्र में बहुत सारी इंडस्ट्री है, जैसे तेल की है, शिपिंग की है, तो वहाँ भी बहुत सारी चुनौतियाँ होती हैं, दुर्घटनाएं हो सकती हैं। उन सब चुनौतियों से बचने और दुर्घटनाओं से बचने की यहाँ पर ट्रेनिंग दी जाती है। जो भी लोगों को वहाँ पर काम के लिए भेजा जाता है उसकी ट्रेनिंग पूरी होती है। जो अगर कोई आपदा होती है तो जान कैसे बचाना है, क्या क्या प्रोटोकॉल होना चाहिए, किन किन चीज़ों पर ध्यान रखना चाहिए, ये सब चीज़ें। जैसे कई सारी घटनाएं, जैसे आग लग जाना, मान लीजिए ये जैसे तेल का कुआं है, उसमें आग लगी, कैसे बचेंगे आप, या फिर अचानक से सुनामी आ गई, उससे कैसे बचना है, तो इन सब चीज़ को लेकर है। ये गोवा में स्थापित हुआ है। गोवा की बात कर लें, गोवा के मुख्यमंत्री कौन है? प्रमोद सावंत। राजधानी है पणजी। अगला क्वेश्चन लेते हैं, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में मां कामाख्या कॉरिडोर का शिलान्यास फरवरी 2024 में किया है? आंसर होगा असम में। ठीक है, 4 फरवरी को यह उद्घाटन किया गया। 498 करोड़ रुपए का इसमें खर्चा आने वाला है। असम की बात कर रहे हैं, राजधानी है दिसपुर, मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा। अब विदेश से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेते हैं, फटाफट कर रहे हैं। ओके, ये करंट फर्स्ट वीकली क्वेश्चन होगा, भगवत गीता पर हाथ रखकर शपथ लेने वाले पहले भारतीय मूल के ऑस्ट्रेलियाई सीनेटर का नाम बताएं। आंसर होगा वरुण घोष। ठीक है, भारतीय मूल के बैरिस्टर हैं और जन्म भारत में हुआ था, फिर वो ऑस्ट्रेलिया चले गए थे अपने माता पिता के साथ और वो सीनेटर बने हैं। ओके, वहाँ पर ऑस्ट्रेलिया में सदन के दो हिस्से होते हैं, जैसे भारत में होता है लोकसभा राज्यसभा, वैसे वहाँ पर होता है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, उसको कहिए लोकसभा मान लीजिए भारत की तरह, और एक होता है सीनेट यानी भारत की तरह राज्यसभा। तो ये सीनेट के सदस्य बने हैं। ठीक है, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के सदस्य भारतीय मूल के लोग रहे हैं, लेकिन यहाँ पर सीनेटर की बात हो रही है। ओके, तो इन्होंने ऐसे पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने गीता पर हाथ रख के वहाँ पर शपथ ली है। ऑस्ट्रेलिया की बात कर रहे हैं, वहाँ के प्राइम मिनिस्टर कौन है? एंथनी अल्बनीस, राजधानी है कैनबरा। अगला क्वेश्चन, नामीबिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? आंसर होगा नांगोलो मुबाम्बा। नांगोलो मुबाम्बा। 4 फरवरी को जो वहाँ के राष्ट्रपति थे हेज गिंगोब, तो उनके निधन के बाद इनको बनाया गया है। नामीबिया इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमने वहाँ से चीते मंगवाए थे और चीता भारत में है। अगला क्वेश्चन ऐतिहासिक स्थल से रिलेटेड है। क्वेश्चन होगा, भारत के कितने नए वेटलैंड्स को 31 जनवरी 2024 को वैश्विक रामसर स्थल का दर्जा मिला, जिससे इसकी संख्या बढ़कर 80 हो गई है। आंसर का पाँच पाँच नए को मिला है और इसी के साथ संख्या कितनी हो गई है? अस्सी हो गई है। ठीक है, और इसमें से अड़तीस जो है वो केवल केवल अस्सी में से जोड़े गए हैं। अड़तीस <clears throat> जो जोड़े गए हैं वो पिछले तीन साल में। ठीक है, तो कौन कौन है ये पूरी लिस्ट देख रहे हैं, कौन कौन है? अंक समुद्र पक्षी संरक्षण, ठीक है, अंक समुद्र बर्ड सेंचुरी कन्वेंशन रिजर्व, ये हो गया, कहाँ पर है? कर्नाटक में है। दूसरा है अघानाशी अभयारण्य कर्नाटक, अघानाशी ये है। ओके, अगला नाम है मगदी केरे संरक्षण रिजर्व, ये है कर्नाटक में, ये वाला। अगला नाम है कराईवेट्टी पक्षी अभयारण्य तमिलनाडु, कराईवेट्टी यहाँ पर ये वाला। ओके, और यह पांचवा लॉन्गवुड शोला रिजर्व वन तमिलनाडु, ठीक, वो ये पूरी लिस्ट रही। तो यहाँ पर 23 की लिस्ट ये देख रहे हैं आप, बाकी मैं फिर नेक्स्ट स्लाइड लेता हूँ। ये रहा, ये फोर्टी सेवन तक हो गई संख्या, ये सेवेंटी वन तक हो गई संख्या, ओके, और ये एट्टी हो गई, ठीक है। तो ये इतने जो है ना वो इनमें से आ, ये जो पांच हैं वो अभी हाल में बने हैं रामसर स्थल। रामसर क्यों कहते हैं? रामसर जो है ना वो ईरान में एक जगह का नाम है और वहीं पर एक कन्वेंशन हुआ था, दुनिया के तमाम देश जुटे थे कि जो दलदली जगह है, यानी हम कहें वेटलैंड्स हैं, जहाँ पानी भी है लेकिन पक्षियों को लेकर ख़ास तौर पर जो वेटलैंड है और उनको संरक्षित किया जाए। और उसमें कन्वेंशन में भारत तो शुरुआती स्तर पर नहीं था, बाद में भारत ने साइन किया था और फिर लिस्ट बनाई जाती है, उसका कुछ क्राइटेरिया होता है रामसर स्थल। तो इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के लिए। पीडीएफ में मैंने पूरा अस्सी के अस्सी लिस्ट दे दी है और मेंबरशिप जिन लोगों ने लिया है वो, वो डाउनलोड कर सकते हैं और जिन्होंने नहीं लिया है वो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अब दिवस से रिलेटेड क्वेश्चन लेते हैं। विश्व दलहन दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा दस फरवरी को। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2018 में इसकी घोषणा की थी। दलहन यानी दाल जो है ना उसके महत्व को बताने के लिए। अगला क्वेश्चन होगा राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा दस फरवरी। कृमि क्या है? आंतों में जो कीड़े हो जाते हैं मिट्टी खाने की वजह से होता है और ख़ासतौर पर बच्चे जो है ना वो स्कूली बच्चे और जो बहुत छोटे बच्चे हैं वो आ, मिट्टी खा लेने की वजह से उनके आंतों में संक्रमण हो जाता है, उससे कुपोषण हो जाता है क्योंकि वो कीड़े जो है वो सारा पोषक तत्व ले लेते हैं। तो इसलिए ये इसकी जागरूकता के लिए और ये दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन, सुरक्षित इंटरनेट दिवस कब मनाया गया? 2024 में। आंसर का इसका 6 फरवरी। और 2024 के थीम क्या है? बेहतर इंटरनेट के लिए एक साथ, together for a better internet. अगला क्वेश्चन लेते हैं, विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 4 फरवरी को। और थीम क्या थी इस बार के? क्लोज द केयर गैप. क्या है? Close the care gap. और ये थीम 2022 से 2024 तक है, लगातार कई सालों के लिए, क्लोज द केयर गैप. अगला क्वेश्चन, महिला जननांग विकृति के लिए जीरो टॉलरेंस का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 6 फरवरी को। पहली बार 2003 में मनाया गया था, संयुक्त राष्ट्र के द्वारा ये दिवस घोषित है। जननांग विकृति का मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि कई सारे देशों में आ, महिला खतना आ, वो होता है और वो विकृति के समान होता है आ, महिला जननांग के लिए, तो उसको लेकर जागरूकता के लिए ये दिवस जो है ना वो आयोजित किया जाता है संयुक्त राष्ट्र के द्वारा। तो मित्रों, ये था इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स, जो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं और शेयर कर दीजिए तमाम दोस्तों को। और डेली का करंट अफेयर्स देखना मत भूलिएगा मंडे टू सैटरडे, ओके, Sarkari Job News पर। और मेंबरशिप करंट अफेयर्स की तैयारी के लिए शानदार अवेलेबल है Sarkari Job News के ऐप पर। ऐप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye.